मेरा मानना यह है कि हर काम का हर बात का एक समय निर्धारित होता है और वो निर्धारन वो करता है आपके प्रश्ण का पूरा उत्तर यही है लेकिन कई बार कुछ परिष्थितियां इस तरह से बनती हैं से हम कहते हैं कि काल समय और परिष्थिती उसके अनुसार जो विक्ति अपना कर्तव्य करता है उसी को उस विक्ति का धर्म कहा जाता है धर्म हिंदू-मुसल्मान से खिसाई नहीं होता यह संप्रदाएं है धर्म वही होता है कि इस समय इस काल परिष्थिती समय में हमारा क्या कर तब यही अमारा धर्म ए जहां तक राजनीती का प्रश्ण नहें है लाजनीती की परिभारशा परेले कुछ और हुआ करती थी भारती विट जंटापार्टी के आने से पहले मेरे हसाब से राजनीती को मैं बहुत स्टेटस की चीज नहीं मानता था मैं सुरी मैं जो कह रहा हूं सर दिल से कह रहा हूं बिलकुर कि मुझे बहुत नहीं समझ में आती थी ये बात लेकिन जब से श्री नरेंद्र मोदी ने वो उनका नेत्रत्रों मिला है और उन्होंने इस देश को संभालने की संभाला है जब से तब से जो परिभाशाएं बदली है राजनेताओं की राजनेतिक पार्टियों की उनके आचार विचार उनके कर्मों की उनकी सोच की उनके प्रेजेंटेशन की उनके प्रोजेक्शन की उससे ये सारी परिभाशाएं बदल गई है तो इसलिए अब वो बात जो पहले थोड़ है मैं आपको सच बता हूं मैं एक बहुत स्ट्रेट लाइन चलने वाला इंसान हूं मेरे दिल दिमाग में जो आ जाता है मैं वो कर लेता हूं और मैं यहां राजनिती के लिहाज से नहीं हूं मैं यहां अपनी कर्तब्य नीती के लिहाज से हूं आज जो मेरा कर्तब्य है यहा होता है उसका डिरेकली या इंडिरेकली जो भी मेरा कॉंट्रिबूशन था वो मैंने मेरे से हो गया है मैंने नहीं किया कराया तो इसने था पर मेरे से हो गया है वो अब जो राष्ट सेवा की बात है या राष्ट निर्मार की बात है उसमें जो मैं मैं जरूर अपना जो फिर हमारे से तो इसके लिए जो प्लेट्फॉर्म इस समय है वो सबसे अच्छा यही प्लेट्फॉर्म है जहां मैं बैठा हूँ तो यह हुई बीजेपी की बात दूसरा जो एक ट्रिगर पॉइंट बना मेरे लिए मुझे सार अरुन सिंग जी ने अभी कहा ममता जी को जैश कोई नारा नहीं है यह पलिटिकल नारा भी नहीं है यह उद्गोश है यह हमारा जीवन है हम इस पी जीते हैं यह हमारे आदर्श है हमारे संसकार है